बहुत ही बेहतरीन और शानदार क्वेश्चन है बच्चों, और अक्सर बच्चे इस क्वेश्चन में कंफ्यूज होते हैं, एग्जाम में आता है और गलत टिक करके आते हैं, ठीक है। ये इंजीनियरिंग दो, इंजीनियरिंग सर्विसेज 2012 में पूछा गया था। इसके अलावा बहुत सारे ए और जे के एग्जाम्स में ये बार बार ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है और बहुत ही एक हिट क्वेश्चन है, ठीक है, अक्सर ये पूछा जाता है। तो देखते हैं क्या है क्वेश्चन और क्या इसमें दिक्कतें हैं, क्या इसमें कंफ्यूजन हैं जो बच्चे अक्सर कंफ्यूज होते हैं। क्वेश्चन बोल रहा है critical speed of the shaft depends on, भाई critical speed जो है शाफ्ट की किस पे डिपेंड करती है? आप जानते हैं critical speed को वर्लिंग स्पीड भी कहते हैं। शाफ्ट के शाफ्ट शाफ्ट की जब बात करते हैं तो critical speed and whirling speed दोनों की चीज होती है, ठीक है। तो किस पर डिपेंड कर रही है भाई? Mass only, stiffness only, mass and stiffness, mass stiffness and eccentricity. तो किस पर डिपेंड कर रही है? देखिए सबसे पहले जो कंफ्यूजन की बात होती है, तो जब भी शाफ्ट की बात आती है और इस तरह के क्वेश्चन आते हैं तो हम जानते हैं कि शाफ्ट में क्या होता है, शाफ्ट में क्या होता है, क्योंकि अगर ये आपका जो है सेंट्रोइड है, अगर ये सेंट्रोइड है आपका, ठीक है, तो सेंट्रोइड से कुछ डिस्टेंस दूर पे आपका क्या होता है, सेंटर ऑफ मास या सेंटर ऑफ जो वेट होता है, ठीक है, वो आपका होता है। इसका मतलब है कि मटेरियल यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड शाफ्ट में नहीं होता है, ठीक है, क्योंकि इन एक्चुअल प्रैक्टिस में यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूटेड मटेरियल नहीं होता है। इस वजह से वेट का जो अगर एक पॉइंट हम लें कोई सेंटर, तो ये क्या है, कुछ ई डिस्टेंस पे, कहाँ से, इसका सेंट्रोइड से ई डिस्टेंस पे वेट आपका रहता है, क्लियर है। जिसके कारण क्या है, यहाँ पे अनबैलेंस्ड फोर्स प्रोड्यूस होता है। अनबैलेंस्ड फोर्स किसके बराबर होता है बेटा, M E omega square E, मतलब इसेंट्रिसिटी के हिसाब से जितना इसेंट्रिसिटी होगी उतना ज़्यादा आपका अनबैलेंस फोर्स यहाँ पे प्रोड्यूस होगा। और जैसे हम ये सब देखते हैं तो हमें दिखता है मास, स्टिफनेस एंड इसेंट्रिसिटी, और हम क्या करते हैं, टिक मार देते हैं इस पर, जो कि बिल्कुल गलत है बच्चों, ये आंसर नहीं होगा। अक्सर जब क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपने भी देखा होगा, कई बार आपने इसको टिक किया होगा, लेकिन ये आपका आंसर नहीं होगा। हाँ, ये बात सही है कि अनबैलेंस फोर्स आपका इसेंट्रिसिटी पे डिपेंड करेगा, बिल्कुल no doubt in this, clear है। लेकिन जब बात critical speed की आती है तो मैं बता दूं आपको, critical speed या वर्लिंग स्पीड की जब भी बात करते हैं, वो स्पीड कितनी होती है, वो स्पीड जो है क्रिटिकल जो स्पीड है, critical speed की जब हम बात करते हैं तो वो होती है स्पीड एट रेजोनेंस, ठीक है। जब रेजोनेंस की कंडीशन आती है बच्चों, रेजोनेंस की कंडीशन जब आती है, उस कंडीशन पे जो आपकी स्पीड होती है वो आपकी critical speed या वर्लिंग स्पीड, और critical speed और वर्लिंग, वर्लिंग कैसे लिखते हैं, W H I R L I N G, ठीक है, वर्लिंग स्पीड भी इसे कहते हैं, ठीक है। और रेजोनेंस की कंडीशन कब आएगी भाई? रेजोनेंस की कंडीशन तब आती है बच्चों जब ओमेगा की वैल्यू किसके बराबर होगी, ओमेगा एन, मतलब जब फ्रीक्वेंसी नेचुरल फ्रीक्वेंसी के बराबर हो जाती है।
When the frequency of a system matches, match करता है किसको, नेचुरल फ्रीक्वेंसी को, then the condition arises which is called the condition of resonance. Clear है? रेजोनेंस की कंडीशन का क्या इफेक्ट पड़ता है वो भी मैं बताऊंगा शॉर्ट में, ठीक है। तो इस केस में होता है जब आपकी, तो ये जो आपकी हो गई this will become your critical speed. Clear है? तो आपकी critical speed क्या हो गई, ये आपकी omega critical speed omega N के बराबर हो गई। और आप जानते हैं कि ओमेगा एन जो है क्या होता है, under root of S upon M होता है, या के अपॉन एम भी हम कई बार लिखते हैं। एस और के जो है this is stiffness of the system, M is the mass of the system. इसका मतलब है कि जो ओमेगा एन है आपका, ओमेगा एन जो नेचुरल फ्रीक्वेंसी है, that is the function of S and M only. Clear है? इसका मतलब स्टिफनेस और मास का फंक्शन है ओमेगा एन, और ओमेगा एन के बराबर जब आपकी फ्रीक्वेंसी हो जाती है तब आप कहते हैं कि द स्पीड जो है वो क्या है, वो, वो critical speed है, वर्लिंग स्पीड है। क्लियर है? इसका मतलब है कि आपकी जो critical speed है वो सिर्फ और सिर्फ मास एंड स्टिफनेस पे डिपेंड कर रही है, सेंट्रिसिटी पे आपकी critical speed डिपेंड नहीं कर रही। बट अनबैलेंस्ड फोर्स आपकी सेंट्रिसिटी पे डिपेंड कर रहा है, अनबैलेंस्ड फोर्स डिपेंड कर रहा है, लेकिन क्या है आपका critical speed डिपेंड नहीं कर रही। क्लियर है? अगर मैं थोड़ा सा फर्दर जाऊं, ये क्वेश्चन हमारा समाप्त हो चुका है, थोड़ा सा फर्दर चले जाता हूं, ज्यादा नहीं, ठीक है। इसका इफेक्ट क्या होता है देखिए, जब भी हम बात करते हैं इस तरह की, तो जब ओमेगा की वैल्यू ओमेगा एन के बराबर हो जाती है, और that is clear है, ओमेगा एन के बराबर होती है, जिसको हम रेजोनेंस की कंडीशन बोलते हैं। अगर मैं बोलूं कि ये मेरे पास कोई शाफ्ट है, ये कोई शाफ्ट है बच्चों, ठीक है, एक मैं रफ डायग्राम बना रहा हूं आपके लिए, ठीक है, ये कोई शाफ्ट आपके पास है, ठीक है, इस तरह से देखिए, ये सपोर्ट को छोड़िए फिलहाल आप, ठीक है, सपोर्ट को उस तरह से मत लीजिए, और ये रोटेट कर रही है, ठीक है, अगर ये रोटेट कर रहा है तो इसमें सपोज डिफ्लेक्शन इस तरह से आ रहा है, ठीक है, और दिस इज वाई, वाई जो है इसमें डिफ्लेक्शन है, ठीक है, वाई जो डिफ्लेक्शन है उसका जो एक्सप्रेशन आपका आता है दैट इज ई अपॉन, क्या आता है, E upon omega N upon omega का whole square minus one. Clear है? एट, एट अगर मैं बात करूं at omega is equal to omega N पे, omega is equal to omega N क्या है आपकी, this is the critical speed. At critical speed या omega is equal to omega N, Y की वैल्यू क्या हो जाएगी बच्चों, Y will become E upon आपका यहाँ पे आ जाएगा ओमेगा एन था, ओमेगा की वैल्यू कितनी करेंगे हम, इसकी वैल्यू हमने ओमेगा एन कर दी तो omega N upon omega N आ जाएगा, दैट इज वन, वन का square one, one minus one, तो this will become E upon zero. और किसी के डिनोमिनेटर में अगर जीरो आता है किसी भी क्वांटिटी के, तो दैट क्वांटिटी बिकम्स इनफाइनाइट। इसका मतलब है कि एट रेजोनेंस, इसका मतलब है कि at omega is equal to omega N, या हम बोले कि एट रेजोनेंस, ठीक है, एट रेजोनेंस क्या होगा आपका, जो डिफ्लेक्शन आपको मिलेगा, जो डिफ्लेक्शन मिलने वाला है शाफ्ट में, that will become infinite. और आप जानते हैं कोई भी शाफ्ट इनफाइनाइट डिफ्लेक्शन क्या कर सकती है, बियर नहीं कर सकती। क्लियर है? तो क्या होता है, इसलिए हम कहते हैं इस स्पीड को हम क्या कहते हैं, critical speed. तो हम इन एक्चुअल प्रैक्टिस हम क्या करते हैं, एक्चुअल प्रैक्टिस में हम क्या करते हैं, हम कोशिश करते हैं कि ये जो कंडीशन है, सपोज शाफ्ट की जीरो से हमने जीरो स्पीड, स्पीड पहले कितनी थी, देखो T is equal to, suppose मैं कर रहा हूं कि T is equal to zero पे, ध्यान से देखिएगा, ठीक है, T is equal to zero पे ओमेगा आपके थी जीरो, क्लियर, इसको हटा देते हैं, T is equal to zero पे जीरो स्पीड थी। अब आपने T is equal to suppose क्या है, टेन सेकंड में आपकी ओमेगा जो है बढ़ गई, ओमेगा इंक्रीज हो गई, but it is still less than omega N, clear है। लेकिन <clears throat> अब क्या हुआ, शाफ्ट जो है आपको, ये मैं एक डायग्राम हल्का सा दिखा देता हूँ यहाँ पे पहले, ठीक है, ये स्पीड का दिखा रहा है, this is, ये टाइम दिखा रहा है और इस डायरेक्शन में आपकी स्पीड बढ़ रही है, ठीक है। यहाँ पे मैं एक पॉइंट आपको शो कर रहा हूँ यहाँ पे, जिसको मैंने कहा कि ये एक ऐसा पॉइंट है जहाँ पे omega is equal to omega N, मतलब नेचुरल फ्रीक्वेंसी जहाँ पे मैच करेगी, ये पॉइंट है जहाँ पे नेचुरल फ्रीक्वेंसी आपके आने वाली है, ठीक है। अब आप क्या करेंगे, इसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट जो चीज़ है वो ये है बच्चों कि आप क्या करेंगे इसमें, जब भी इस तरह का कंडीशन आती है तो हम क्या करते हैं, एक्चुअल जो प्रैक्टिस होती है उसमें हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम धीरे धीरे इसको क्या करते हैं, बढ़ाते हैं स्पीड को, ठीक है। स्पीड को बढ़ाते हैं, जैसे ही हम ओमेगा एन पे आने वाले होते हैं, ओमेगा एन मतलब नेचुरल फ्रीक्वेंसी के आसपास आने होते हैं, आने वाले होते हैं, तो यहाँ पे हम इस तरह, यहाँ पे एक ग्राफ जाता है इस तरह से, इसका सिग्निफिकेंस बताऊंगा मैं आपको कि इस तरह से ग्राफ जाता है, फिर आप इस तरह से स्पीड बढ़ाते हो। तो इस केस में क्या है बच्चों, जो देखने वाली जो चीज़ है वो ये है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, इतने पोर्शन में आप देख सकते हैं यहाँ पे आपने ग्रेजुअली स्पीड बढ़ाई, लेकिन यहाँ पे एक रैपिडली बिल्कुल शार्प ढंग से आपने स्पीड बढ़ाई, मतलब जो है यहाँ पे जो स्पीड है ये बहुत ही वेरी, बहुत ही कम टाइम में, ये जो टाइम है लगा इसको यहाँ से यहाँ पहुँचने में, इस स्पीड को मतलब कि इसने क्या किया, इसको ओमेगा एन जो स्पीड थी इसको नेचुरल जो फ्रीक्वेंसी को क्रॉस करने में बहुत ही फ्रैक्शन, मतलब कम से कम हम ये कोशिश करेंगे कि कम से कम टाइम, मतलब फ्रैक्शन ऑफ सेकंड, मतलब आप कह सकते हैं कि इसमें जो टाइम लगा आपका zero point zero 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 one, ठीक है, zero point zero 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 one second, इस तरह से आपका इसमें टाइम लग रहा है, ठीक है। जीरो पॉइंट जीरो, ये भी सही नहीं है, ये होगा zero point zero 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 one, इतना सेकंड, मतलब फ्रैक्शन ऑफ सेकंड आपका बहुत ही कम टाइम में आपको इसको क्या करना पड़ेगा, आपको सीधा इसको क्या करना पड़ेगा, यहाँ इसको नेचुरल जो फ्रीक्वेंसी उससे पार कर, करना पड़ेगा। क्लियर है? जैसे क्योंकि जितना ज़्यादा टाइम ये नेचुरल फ्रीक्वेंसी पे रहेगा उतने ज़्यादा चांसेस हैं कि शाफ्ट आपकी जो है फेल हो जाएगी। क्लियर है? तो इसलिए कोशिश की जाती है एक्चुअल प्रैक्टिस में कि कम टाइम में, मतलब बहुत ही रैपिडली इसको जो है यहाँ से पार कराया जाए, ठीक है। लेकिन एक बार ये पार हो गया तो ये आपका सेफ जोन बन जाता है, इस साइड आपका सेफ जोन बन जाता है, ठीक है, सेफ जोन। अगर आप इस, अगर इस जोन में आप क्या कर रहे हैं, वर्क कर रहे हैं, शाफ्ट आपकी इस जोन में वर्क कर रही है, तो आपकी जो शाफ्ट की जो लाइफ है वो इंक्रीज हो जाती है बच्चों। क्लियर है?
तो बस यही है इसका सिग्निफिकेंस। तो क्या करना है हमें, सीधी सीधी बात है, जो स्पीड जब हम बढ़ा रहे हैं, जैसे हम क्लोज टू नेचुरल फ्रीक्वेंसी के आसपास आएंगे, नेचुरल फ्रीक्वेंसी पे जो स्पीड है उसके आसपास आएंगे, वहां पे हम बहुत ही रैपिडली स्पीड को क्या करेंगे, इतना इन, इस हिसाब से इंक्रीज करेंगे कि फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में वो क्या कर जाए, नेचुरल फ्रीक्वेंसी को पार कर जाए। क्लियर, ये उसका सिग्निफिकेंस था, ठीक। और ये मैंने देख लिया कि भैया critical speed आपकी किसके बराबर है, ओमेगा एन के बराबर है, ठीक है। और ओमेगा एन के बराबर है, ओमेगा एन डिपेंड करता है एस और एम पे, स्टिफनेस ऑफ मास पे। तो इसका मतलब ऑप्शन सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। इसेंट्रिसिटी पे डिपेंड नहीं करेगा, इसेंट्रिसिटी पे आपका अनबैलेंस्ड फोर्स डिपेंड करेगा केवल, ठीक है। तो मैं होप आशा करता हूं बच्चों कि आप जब ये क्वेश्चन आएगा आप बिल्कुल क्लियरली कॉन्फिडेंटली इसको टिक कर पाएंगे। Thank you so much for watching this video.